हेलो बच्चों, हेलो पेरिंस, कैसे हैं आप सब? I hope आपका दिन बहुत ही अच्छी तरह से जा रहा है So दोस्तों, आज मैं आपको एक नही रायम के बारे में बताऊंगी जो की इस बुक में है, वो है लिटल बर्ड पक्षी के रिगारिंग, हम एक ये रायम सुनेंगे ये इतनी फेमस नहीं है, पर ये जरूर है कि आपको ये ओनलाइन यूट्यूब में इसकी लिरिक्स और इसकी जो बोल है आपको मिल जाएगी चलिए मैं आपको सुनाते हूँ लिटल बर्ड लिटल बर्ड बर्ड चाहुँ हुँ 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 जब लुँ वो बर्ड बर्यू स्थ्ट प्ट स्थ्ट स्थ्ट ज आट的话 द कै ये जायल स्वआ तर मैं कैने तक Auf नहते हुँ लुट स्वट ये को यह एक जगह में आकर बैठते हैं फिर अचानक से उनको एक फिकर आती है हम लोग जाता देखते हैं कि जो बर्ज रहते हैं वह बायल किनी में हो गया या फिर कहीं पर भी वह और बैठते हैं तब ही उनको क्या होता है कि बट से तो यह सुन नहीं पाते हैं पर वाइब्रेशन से उनको पता चलता है तो जैसे कि आप लिखा है कि जब मैं देख राता है एक अच्छी से अपना एक्सपरियंस किसी ने शेयर किया है कि जब मैंने देखा कि दो बर्ड बैठे वे थे फिर वो किस तरह से जा रहा था थोड़ा थोड़ा हट कर जा रहा था so I cried little bird will you stop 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 मत जाओ मत जाओ मत जाओ मत जाओ रुक जाओ रुक जाओ when I was going to window जब मैं इसके खिटकी के तरफ बढ़ी रहा था तभी मैंने उनको बोला अरे मत उड़ना मत बैठ जाओ थोड़ा ठेहर जाओ रुक जाओ पर बढ़ को अगर ऐसा हुआ लगा उनको कि शायद कोई उनके तरफ आगे बढ़ रहा है या फिर शायद उनको कुछ हाम हो सकता है तो वो vibration और फील करके थोड़ा सा डर के लिए डर के मारे वो हटने लगते हैं तो फिर तभी क्या हुआ उसने बोला मैं तो बस खिड़क के पास इसलिए जा रहा था ताकि तुमको अपना आपका हाल पूछ सको कि हाओ दी यू डू तब ही उन्होंने ऐसे जवाब तो मुझे नहीं दिया बस अपना तेल को यह जो टेल को इस तरह से हिला कर चले गए उड़ते उड़ते तो यह थी इसकी मीनिंग जहां तक मुझे पता है और जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि मैं इतनी हिंदी में इतनी अच्छी नहीं हूँ पर फिर भी मैंने आपसे यह चीज़ शेयर की अगर आपको कुछ और अच्छा लगता है इसमें या फिर आपको कुछ और कुछ जानकारी मिलती है तो आप जरूर मेरे साथ शेयर करिए और यह इंफोर्मेशन से मुस्तक नहीं अगर होगा मैं एक बार इसके रिलेटर एक और भी या फिर जिसमें भी आपके कमेंट्स जो हैं वो मेरे लिए बहुत इंपोर्टन रहे की और यह ज़्यादद मैं उन बच्चों के लिए यह बोलना चाहूंगी कि जिनको अगर इस वीडियो के थुरू अगर कोई भी हेल्प मिल पा रही है तो हम ज़रूर उनके तक यह information पहुँचा है तो चलिए अगर आपको अगर कुछ भी इसके related बताना हो या फिर आप मुझसे कोई भी चीज पढ़वाने के लिए आपको इच्छा है तो आप ज़रूर मुझे लिखके भीजिए तैंक यू